हेलो फ्रेंड्स, अक्सर आपने पालक पनीर की सब्ज़ी या पालक पनीर का कोफ्ता खाया होगा। क्या आपने कभी पालक पनीर का पराठा खाया है? तो चलिए मेरे किचन में आज आपको पालक पनीर का पराठा खिलाते हैं। स्वागत है आप सबका फ्रॉम माय किचन से। ये पराठा आयरन और प्रोटीन रिच है, बहुत ही हेल्दी है। आशा है आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी और आप मेरा चैनल लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर करेंगे। पराठे के लिए मैंने दो कप पालक के पत्ते धो के काटे हैं। इनको अब पेपर टॉवल में मैं पैट ड्राई कर रही हूँ ताकि इनका मॉइस्चर एब्जॉर्ब हो जाए। 75 ग्राम्स मैंने पनीर लिया है, इसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब एक बोल में मैंने पालक पनीर मिक्स कर लिया है। पालक के पत्तों में अब मॉइस्चर नहीं है। जब आपने पराठा बनाना हो तभी आप इसमें नमक डालें, बनाने से बिल्कुल पहले। ये मैंने कटा हुआ एक बड़ा प्याज इसमें ऐड किया है, धनिया के पत्ते और एक दो हरी मिर्च कटी हुई, धनिया पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्च आधा चम्मच, Jeera powder आधा चम्मच, ये थोड़ी सी अजवाइन जिसको मैं मसल के ऐड कर रही हूँ, और ये एक चम्मच नमक है, एक चम्मच आमचूर भी है, इससे थोड़ी सी खटास आएगी। पराठे पर घी या तेल जो भी आपकी मर्ज़ी है आप लगाएँ। आटा मेरे पास गूँथा रखा है, मैंने तीन पराठों के लिए इसमें पेड़े बना लिए हैं। अब ये एक पराठे को मैंने रोल किया है। स्टफिंग का मसाला मैंने अच्छे से मिक्स किया है। ये देखिए कैसे मिक्स की कर रही हूँ मैं, अच्छे से मुट्ठी बन रही है इसकी। अब ये बिखरेगा नहीं। इसको मैंने अच्छी तरह से इसमें भर दिया है। स्टफिंग भरने के बाद जो ऊपर थोड़ा एक्स्ट्रा आटा है उसको मैंने निकाल लिया है। इसको अब आप सूखा आटा लगा के रोल कर लीजिए और बड़ा कर लीजिए, जितनी थिकनेस चाहिए उस हिसाब से। मुझे थिकनेस थोड़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, पतला पराठा मुझे नहीं अच्छा लगता। एक साइड सिक जाए तो उसे फ्लिप करिए, पलट दीजिए और इच्छा अनुसार घी या तेल ड्रिज़ल करिए। मैंने इसमें Oil लगाया है, साइड से भी और ऊपर सरफेस पे भी। पराठा अच्छे से सिक गया है, बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। अभी मैं दूसरा तैयार कर रही हूँ, इसमें भी मैं स्टफिंग भर रही हूँ। ये स्टफिंग तीन पराठों के लिए है, मैंने अभी दो ही बनाए हैं पराठे, तीसरा अभी रख दिया है।
आशा है आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। इसको आप सर्दी या गर्मी किसी भी मौसम में खा सकते हैं। पालक तो हमेशा अवेलेबल रहती है। तो देर किस बात की है, आप इस पराठे को अपने मेन्यू लिस्ट में शामिल करिए। तो चलिए मिलते हैं अगली बार एक नई रेसिपी के साथ। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन भी दबाएँ, जिससे आपको मेरे आने वाले न्यू अपलोड्स की नोटिफिकेशन प्राप्त हो। Stay happy, stay connected. Thank you so much. Goodbye.